और रुक करते हैं उत्तराखंड की ओर, जहाँ उत्तराखंड में भी बुधवार के दिन तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस काफी धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है। उत्तराखंड स्थित परेड ग्राउंड में गणतंत्र दिवस का मुख्य समारोह आयोजित किया गया, जहाँ राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने मुख्य समारोह में ध्वजारोहण किया है। इस दौरान उन्होंने परेड की सलामी ली। साथ ही समारोह में सेना, आईटीबीपी, पुलिस और पीएसी, होमगार्ड और पीआरडी के जवानों ने मार्च पास्ट किया। प्रदेश सरकार गणतंत्र दिवस पर 175 कैदियों को रिहा भी कर दिया गया है और ऐसे में राजभवन की ओर से इसकी अनुमति मिल चुकी है और इसमें सबसे अधिक जिला कारागार हरिद्वार से करीब तिरसठ कैदी रिहा किए गए। राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह ने गणतंत्र दिवस पर राज्य के विभिन्न कारागारों को भी लंबी अवधि से सजाएं काट रहे कैदी और उनके समय पूर्व रिहाई के प्रस्ताव को अनुमति दे दी है। राज्य गठन के बाद से ही यह पहला मौका है जब इतनी बड़ी संख्या में कैदियों को रिहा किया गया है। जिन कैदियों को रिहा किया गया है उनमें से एक पिछले सैंतालीस वर्षों से अधिक समय से सजा काट रहा था। साथ ही सात अन्य कैदी भी हैं जो 40 वर्षों से अधिक अवधि के साथ विभिन्न कारागारों में सजा काट रहे थे। इनमें से 26 कैदी लगभग 30 वर्षों से अधिक अवधि से सजा काट रहे थे। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को गणतंत्र दिवस के मौके पर इंदौर के नेहरू स्टेडियम में झंडा वादन किया। उन्होंने परेड की सलामी भी ली। साथ ही सीएम ने कहा कि मध्य प्रदेश के हर एक गांव को अब हैंडपंप से आजादी दिलाई गई है। दो करोड़ घरों में पानी पहुंचाने का टारगेट रखा गया है। बीते डेढ़ साल में करीब चवालीस लाख घरों में नलों का पानी पहुंचने लगा है। इसी के लिए हम सभी गांव में पाइपलाइन बिछाएंगे, नदी तालाब के पास ही ट्रीटमेंट प्लांट लगाए जाएंगे और भूमिगत जल का दोहन भी करेंगे। इस दौरान समारोह में विभिन्न प्लाटूनों द्वारा मार्च पास्ट और परेड प्रस्तुत की गई, जहां परेड का नेतृत्व एसीपी ट्रैफिक अजीत सिंह चौहान ने किया। उनके पीछे टू सूबेदार बृजराज अजनार चले और परेड में आरएपीटीसी यानी कि फर्स्ट बटालियन, पंद्रहवीं वाहिनी और जिला पुलिस बल, जिला पुलिस बल महिला और PTC Indore, home guard, fire brigade और यातायात पुलिस ने प्लाटूनों ने इनके दल भी शामिल रहे और उन्होंने सलामी दी। इसी के साथ ही बीएसएफ बैंड भी परेड में हुआ और इस दौरान समारोह स्थल को विशेष रूप से सजाया और संवारा गया है। समारोह में विभिन्न विभागों द्वारा राज्य शासन की योजनाएं, कार्यक्रमों और उपलब्धियों पर आधारित न्यायालय झांकियां भी निकाली गई। इस दौरान इनमें से मुख्य रूप से नगर निगम द्वारा स्वच्छता के क्षेत्र में किए गए नवाचार, आवासीय योजनाओं और अन्य विकास काम यानी जिला पंचायत द्वारा जल संरक्षण के क्षेत्र में किए गए कामों और एमपी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन द्वारा आत्मनिर्भर भारत और आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की झांकियां लगाई गई।
तो वहीं तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर बुधवार को पटना के गांधी मैदान में राज्यपाल फागू चौहान ने ठीक नौ बजे ध्वजारोहण किया। उनके साथ ही इस समारोह में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शामिल रहे। साथ ही उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद, उप मुख्यमंत्री रेणु देवी समेत सांसद, मंत्री, विधायक और विधान परिषद विभिन्न विभागों के वरीय अधिकारी भी मौजूद रहे। तिरंगा फहराने के बाद ही सीआईएसएफ और एसएसबी और सीआरपीएफ, जिला पुलिस बल, बिहार विशेष सशस्त्र बल और एसटीएफ, होमगार्ड शहरी, होमगार्ड ग्रामीण के जवानों ने परेड किया। अलग अलग परेड करने के बाद सभी टुकड़ियाँ अपने अपने निर्धारित स्थान पर कदम से कदम मिलाकर लौट गई। और तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रदेश और देशवासियों को बधाई दी है, साथ ही शुभकामनाएँ भी दी। नीतीश कुमार ने स्वतंत्रता संग्राम के वीर सपूतों को याद किया। इस दौरान उन्होंने ये भी कहा कि उनकी कुर्बानियों को कभी भुलाया नहीं जा सकता। उनकी कुर्बानियों का ही परिणाम है कि आज हम सब आजाद हैं और हम सबको आजादी, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखना है। साथ ही आज संकल्प भी लेना है कि राज्य में आपसी भाईचारा, सद्भाव और शांति बनाए रखनी है।